तो फ्रेंट्स क्लफ पेक्ट्री पर दिन बाद दिन प्रोब्लम बढ़ती ही जा रहे हैं और प्रोडक्ट डिलेवरी डिलेड या बहुत सारी समस्चा है पेमेंट रिफंड की हो या रिटर्न पॉलिशी बहुत सारी इसी कहानिया है जो हमारे पास कमेंड के रूप में आती ह जिन आज हम आपके साथ सेर करने आले हैं उनके सौल्स का तरीका बताने वाले क्या करना है क्यों सारी समस्चामेंसे बां केसे आना क्योंकि फिलाल बैन е83 कान कड़ रहा है लेकिन इसमें जो हने वाली प्रोब्लम है उन से आपको कैसे बाहार आना सारा कुछ आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं तो बने रही है इस वीडियो में एंड तक चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स क्लब फेक्टरी के जो अकॉंड के ऊपर है वहाँ पर यह ओरेंड लैंस हो की जा रही है जिसमें यह लिखा हुआ है कि कोई भी आज मैं बताने वालों आपके साथ शेयर करने वालों कि क्लब फेक्टरी में क्या-क्या अपडेट हुए हैं तो जिसमें पहला अपडेट आपका सबसे पहला और सबसे बड़ा अपडेट यह कि क्लब फेक्टरी पर केस ओन डिलेवरी प्रोड़क्ट को बंद कर दिया गा ह मेंबर्शिप नहीं दी जा रही है किसी भी प्रकार की यूजर को मेंबर्शिप नहीं दी जा रही है फिलाल COD को बंद कर दीगा है दूसरा अपडेट आपका यह है कि जो shipping है उसको free कर दियागा है shipping charge किसी प्रकार का नहीं लिया जा रहा है और जो payment method है उसे पूरा online कर दियागा है ठीक है online payment ही आप करेंगे तो ही आपका product आएगा अगला अपडेट निकलके यह आता है कि आपका जो product है आप किसी प्रकार का product देखेंगे अलग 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 दिनों की संख्या निर्धारित कीगे कि कौन सा product कितने दिन में पहु से बड़ी बात return policy refund policy क्या है और इसमें क्या-क्या अपडेट हुए सारा कुछ आपको share करने आलो हमारी mobile के screen पर चलते हैं और वहां देखते हैं कि क्या-क्या अपडेट हुए club factory पर यहां पर आपको दिखाते हैं जो भी update आपके साथ share करने आले किसी product पर आप click किजिए सब पर हमने क्लिक किया size और color हमने select कि confirm देन अगला जो process होता है वह हमें payment का होता है कि हमें किस तरीके से payment करना है तो जब तक आपके पास membership थी आपके पास case on delivery का option रहता था था लेकिन अब यहां payment method पर हम click करते हैं तो देखिए यहां पर COD का option बिलकुल हटा ही दिया गाया या आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा कि फ्रीजिपिंग फर एवरीटिंग यानि हर प्रोड़क्ट को फ्रीजिपिंग दिया जाया कोई प्रकार का सिपिंग चार्ज आपसे नहीं लिया जाया पहले लेते थे लेकिन आप इससे बंद कर दिया गया है तो बिल्कुल अगला अपडेटा अगर आप देखें तो यहां पर जो डेलिवरी लिखा इसके नीचे देखें तीन लाइने लिखी हुए रिटन सर्विस डिलेट डियू कोईट नाइटिन यानि जो रिटन सर्विस है उसे फिलाल बंद कर दिया गया है यानि कि अगर आप रिटन करते है तो उसे फिलाल बंद कर दिया गया यहां पर ग्रेल कलर की लाइन में लिखा हुआ भी है दा रिटन सर्विस फॉर का टैन प्रोड़क्ट इस्टैंपर एलिक प्लोस ड्यू टू कोवीड नाइटिन के चलते से बंद कर दिया अब बात रही कि प्रोड़क्ट कितने दिन में आएगा तो यहां देखिए यह बीच वाली लाइन आप पढ़ सकते हैं एस्टिमेट टाइम आफ अराइवल टेन टू थर्टी डेज याने दस से तीस दिन लग सकते हैं इस प्रकार के सूस को आने में अगर आप और कोई चीज पर्चेस करते हैं जैसे इस पर हमने क्लिक कि हिसले देखिए तो यहां फर 8 12 दिन आने कि आपके प्रोड़क्ट पर आपके दिनों को निश्चित किया जाएका कि कितने में आपका प्रड़क्ट आपके घर आए गया यहां state तो यहां पर 8-12 दिन को लिश्चित किया गया है फिर से हम सूस पर क्लिक करते कि तो तो 10-30 दिन यह देखिए यह वाले आपके पास है आ रहे हैं 8-12 दिन भी ठीक है और भी बहुत सारे प्रोडक्ट है उन्हें आप चेक कर सकते हैं कि कि तो अलग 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 दिन निश्चित किया गया कि किन्ने दिनों में आया गया और पहली बात और आखरी बात मैं आपको बता दूँ कि रिटर्ण सर्विस अ सब्वार के बाहर वने के बाद ही आपकी सारी प्रक्तियां फिर से चालू कर दी जाएगी जैसे केस एन डिलेवली हुआ और भी जया से रिफंड का हुआ तो रिफंड का प्रोब भी मैंने दिखा दिया थै कि पैमेंट आता है लेकिन आपको पेसेंस रखना होता है जा केंडिशन रहती रिटन की वो सारी हमें सो कर दी जाती है कि कितने दिन लगेंगे पेमेंट आने में जो भी हमारा पेमेंट हो कितने दिन में वापस आगा सारा कुछ आप पहले पढ़ लीजे तो उसके बाद या प्रोडक्ट अगर ओडर करें तो अच्छा रहता है ठीक है त तो आपके पास यह जानकरी होनी चाहिए और यह जानकरी लेकर यह आप आगे क्लब फिक्ट्री पर काम करें पर जो चार्ज हमारे इंडिया में काटा जाता है वो 90 रुपे यहां पर यह लिखा हुआ यहां पर अगर आप प्रोडक्ट वापस करते हैं 90 रुपे आपके कि मैंने अभी तक क्लब फेक्ट्री पर ओंलाइन प्रोड़ा लिए लेकिन अभी तक मैंने ओंलैन प्रोड़ाले नहीं वेकर आप रिस्क लेतना चाहते हैं तो ईसके लिए आपको फिलाल किये गए हैं कोविड-19 के चलते हैं और आपको इन सब बातों को ध्यान में रख कर प्रोड़क्ट ओडर करना है फिर से कहे रहा हूं कि ओनलाइन पेमेंट मत कीजिएगा मेरे पास बहुत सारे कमेंट आगर मैं कमेंटों के स्क्रिंशॉट आपको दिखाने लगूं तो कमेंट से पंदरा मिनिट आपको कंटीनू देखने को यही मिलेगा कि हमारे पेमेंट आप कुछ दिन बाद ओडर कर लेना जब से केस ओन डिलेवरी चालू होगा मेंबर्शिप मिलने लगेगी तो आप तभी प्रोड़क्ट ओडर कीजिएगा तो यह आपके लिए बहुत सही होगा तो क्लफ फेक्ट्री की अपडेट आपके साथ सेर करने थे इन बादों को ध